नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग questionpaper discussion करने वाले हैं electricityandmagnetism का। मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये जो questionpaper है ये 2020 का है, है ना। और इस questionpaper को करने के लिए हमें 3 घंटे का समय और फुल मार्क्स जो है वो 60 का है। सो बेसिकली हो सकता है कि आपके यहाँ पर टाइमिंग और मार्क्स का डिफरेंट हो, है ना, डिफरेंस हो, तो आप इस पर ध्यान ना दे करके आप कहाँ ध्यान दोगे, क्वेश्चंस पर। Okay, because they are important, हो सकता है आपके एग्जामिनेशंस में आ जाए, है ना। तो यहाँ पर बेसिकली दो ग्रुप्स हैं, है ना। एक में वेरी शॉर्ट आंसर टाइप और शॉर्ट आंसर टाइप होता है और एक में लॉन्ग आंसर टाइप होता है। तो शॉर्ट आंसर टाइप के लिए तो आंसर्स आपको यहीं पर मिल जाएगा, बट लॉन्ग आंसर टाइप को हम लोग बेसिकली यहाँ पर क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे कि आप उसको कैसे लिख सकते हैं परफेक्ट तरीके से। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है कि electric field intensity within a conductor is always zero, why. देखिए, किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमेशा जीरो होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो चार्जेस होती हैं, जो इलेक्ट्रिक चार्जेस होती हैं, वो कंडक्टर के सरफेस पर होती हैं, ना कि कंडक्टर के अंदर, है ना। कोई भी कंडक्टर है तो चार्जेस जो है ना वो उसके सरफेस पर रिसाइड करता है, है ना, उसके अंदर नहीं होता। इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर नहीं होता तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी वहां पर जीरो होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि the SI unit of electric flux is. देखो, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का एसआई यूनिट यहाँ पर पूछ रहा है ना। आपको पता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, इसका एसआई यूनिट होता है आपका newton metre square, okay, per coulomb. आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, newton metre square per coulomb, है ना। ये जो है एसआई यूनिट होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स का। आगे है आपका, अ, the relation between electric field and potential is. देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और जो पोटेंशियल होता है, है ना, इसके बीच का एक रिलेशन होता है जो होता है arrow E is equal to minus grad V, ठीक है, माइनस ग्रेडियंट ऑफ we, जो पोटेंशियल है we, okay, ये रिलेशन है इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच का। आगे, आगे का जो क्वेश्चन है वो है कि the value of arrow del cross arrow B, okay, at a point outside the current loop. देखो, अगर कोई एक करंट लूप है, ठीक है, उस करंट लूप के बाहर अगर एक पॉइंट है तो उस पॉइंट के लिए arrow del cross arrow B का वैल्यू क्या होगा। सो बेसिकली आप इसको म्यू नॉट एरो जे आप लेके चलो, है ना, तो पॉइंट बाहर है, पॉइंट अंदर नहीं है, तो बाहर पॉइंट है तो करंट डेंसिटी जीरो होगा। सो बेसिकली इसका वैल्यू आप जीरो ले सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे आते हैं। आगे है आपका the unit of magnetic induction in SI system, है ना। मैग्नेटिक इंडक्शन का हमें क्या लिखना है, एसआई यूनिट लिखना है, तो बेसिकली टेस्ला होता है, आपको पता है टेस्ला, है ना।
फिर आगे है आपका one weber per metre पे स्क्वायर इज इक्वल टू, देखो वन वेबर पर मीटर पे स्क्वायर जो है ना, ये भी मैग्नेटिक इंडक्शन का ही यूनिट है और ये वन, वन टेस्ला से इक्वल होता है, यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है इसको, है ना, वन टेस्ला। फिर आगे का क्वेश्चन क्या है, arrow del cross arrow E is equal to del arrow B by del T represents. देखो बेसिकली यहाँ पर पूछा ये है कि ये जो इक्वेशन है ये क्या रिप्रेजेंट करता है। सो ये क्या रिप्रेजेंट करना है हमें ये बताना है। देखो बेसिकली ये रिप्रेजेंट करता है मैक्सवेल थर्ड इक्वेशन को, है ना, क्योंकि ये मिसप्रिंट है क्वेश्चन में, यहाँ पर जो है नेगेटिव का सिंबल होगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर लिखा रहता कि ये इक्वेशन क्या सिग्निफाई कर रहा है तब हम लोग इसका सिग्निफिकेंस लिखते हैं। ओके, सो बेसिकली ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मैक्सवेल ती-, के तीसरे इक्वेशन को, है ना, थर्ड इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। नाउ आगे का क्वेश्चन है कि the root mean square value of an alternating current is, है ना, देखो कितना टाइम्स पीक वैल्यू से, है ना, अ, ज-, है ना, पीक वैल्यू से कितना टाइम्स होता है जो हमारा रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है अल्टरनेटिंग करंट का, तो वो one by under root two times होता है। इसका जगह पर आप one by under root two लिख सकते हो, ये तो फॉर्मूला ही है बेसिक सा, है ना। आगे है आपका कि the energy stored in a capacitor is, है ना, किसी भी कैपेसिटर में कितना एनर्जी स्टोर्ड होता है, तो वो एनर्जी आपका होता है one by two C V square, जहां पर सी जो है कैपेसिटर का कैपेसिटेंस होता है और वी जो है वोल्टेज जो आपने अप्लाई किया या potential difference. Okay, now the unit of self inductance is, देखो सेल्फ इंडक्टेंस का यूनिट क्या होता है, हेनरी होता है, जिसको आप एच से रिप्रेजेंट करते हो, है ना, और इसको आप वेबर पर एम्पियर भी कह सकते हो, ठीक है। So this is very short answer type question, है ना। अब यहाँ पर एक पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है जो शॉर्ट आंसर टाइप का होता है। इसमें कह रहा है कि डिराइव पॉइजन्स इक्वेशन, है ना, हमें पॉइजन्स इक्वेशन डिराइव करना है एंड हेंस पॉइजन्स इक्वेशंस के बाद हमें लाप्लासेस इक्वेशन को भी यहाँ पर डिराइव करके दिखाना है। बहुत आसान सा डेरिवेशन है मेरे प्यारे व्यूअर्स। देखिए बेसिकली हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा, एरो ई जो है ये माइनस ग्रेड we से इक्वल है, ठीक है, है ना। और जो हमारा डिफरेंशियल फॉर्म होता है किसका, गॉस लॉ का, वो क्या होता है, वो कुछ इस प्रकार का होता है, divergence of arrow E, okay, is equal to rho by epsilon naught होता है। अब एरो ई का ये वैल्यू यहाँ पर आप रख दो, है ना, del dot arrow E is equal to rho by epsilon naught is equal to, माफ कीजिएगा this implies लेंगे डेल डॉट एरो ई, है ना, एरो ई की जगह पर क्या रखना होगा, माइनस ग्रेड we, तो माइनस, अ, डेल we लिख देते हैं इसको, ग्रेड we को, ठीक है, रो बाई एप्सिलॉन not. तो ये क्या हो जाएगा, ये इस नेगेटिव को ले आएंगे राइट हैंड साइड की तरफ, तो यहाँ हो जाएगा del square V is equal to, uh, minus rho by epsilon naught. इसको कहते हैं पॉइजन्स इक्वेशन, ये है पॉइजन्स इक्वेशन। और ओके, इसको क्या कहते हैं, पॉइजन्स इक्वेशन। और मेरे प्यारे व्यूअर्स, जब कहीं पर भी, है ना, है ना, मतलब मान लीजिए कि कोई स्पेस है, है ना, कोई रीजन ऑफ स्पेस है, यहाँ पर जो फ्री चार्ज है, है ना, है ना, वहाँ पर मतलब फ्री चार्ज आप कहिए ऐसा कह सकते हैं कि वहाँ पर किसी भी प्रकार का फ्री चार्ज प्रेजेंट नहीं है, तो उस केस के लिए रो का वैल्यू जीरो होता है। तो यहाँ रो का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो आपको इसका वैल्यू मिलेगा del square V is equal to zero, और इसको कहते हैं लाप्लास इक्वेशन, ठीक है। कुछ इस प्रकार से इसका जो है डेरिवेशन कर सकते हो आप, ठीक है। अब मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए ग्रुप बी है, ग्रुप बी में जो है टोटल फाइव क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से तीन करना होता है, ईच क्वेश्चन जो है फिफ्टीन मार्क्स का होता है, ठीक है। सो यहाँ जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, state and proof Gauss law in electrostatics. Okay, हमें पहले स्टेटमेंट देना है किसका, गॉस लॉ का, है ना, एंड then उसको प्रूफ करना है, ठीक है। तो गॉस लॉ का स्टेटमेंट क्या होता है, वो बेसिकली हमें टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में बताता है कि किसी भी क्लोज सरफेस के थ्रू टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो one by epsilon naught times charge जो वो क्लोज सरफेस इनक्लोज की है उससे इक्वल होता है ना, इसी को हमें प्रूफ करना होता है, ठीक है। ओके, एंड then अगला क्वेश्चन क्या है, find the electric field intensity inside, outside and on the surface of a hollow charge spherical cylinder. यहाँ पर एक कोमा होना चाहिए, ये लोग कोमा छोड़ दिया है। ओके, सो देखो ये क्या है ना, एक्चुअलिटी में हमें करना क्या है, हमारे पास एक होलो स्फेयर गिवन है, ठीक है, उस होलो स्फेयर के बाहर एक पॉइंट है, इसके लिए हमें बताना है कि इस पॉइंट पर, ठीक है, अ, कितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगा। ओके, ये पहला केस। दूसरा केस, अगर मान लीजिए कि जो हमारा पॉइंट है वो इस स्फेरिकल जो हमारा कंडक्टर है, चार्ज स्फेरिकल कंडक्टर जो है, okay, hollow charge spherical conductor है, अगर ये पॉइंट इसके अंदर हो तो कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, और अगर ये पॉइंट इसके सरफेस पर हो तो कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, है ना, ये चीज़ हमें दिखाना, ये एक्चुअली गॉस लॉ का एप्लीकेशन है, है ना। सो बेसिकली आगे चलते हैं, आगे क्या है, आगे है हमारा state and proof Ampere's circuital law, है ना, यहाँ पे प्रूव और ड्राइव दोनों दिया हुआ है। Okay, use Ampere's law to find magnetic field strength inside a toroid. देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि एम्पियर सर्किटल लॉ का स्टेटमेंट हमें देना है, ओके, एंड then हमें इसको प्रूफ भी करना है। इसको प्रूफ करने के बाद हमें जो है एक टोरोइड लेना है और उस टोरोइड का मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ जो है वो पता करना है एम्पियर सर्किटल लॉ के मदद से, है ना। सो बेसिकली ये जो चीज़ है ना, यहाँ पर Ampere circuital law and then उसका एप्लीकेशन है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि प्रूफ करना हमें arrow del cross arrow B is equal to mu naught arrow J, where mu naught is magnetic permeability of free space. यहाँ ट्री स्पेस लिखा हुआ है, देख रहे हैं कितना ये लोग मिसप्रिंट करता है, in S I units and arrow J is the current density, ठीक है। तो बेसिकली आप इसको कैसे प्रूफ कर सकते हैं, चलिए इसको जो है यहाँ पर प्रूफ करते हैं हम लोग, ठीक है, यहाँ पर प्रूफ करते हैं। सो, इसको प्रूफ करने के लिए मेरे प्यारे व्यूअर्स हमें क्या करना होता है, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी का मदद लेना पड़ता है। अब ऐसे इसके लिए कई सारे स्टेटमेंट्स लिखे जाते हैं पहले, बट हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, डायरेक्ट ले लेते हैं। सो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या होता है आपको पता है, डाइवर्जेंस ऑफ एरो जे है ना, plus Del rho by del T is equal to zero होता है, ठीक है, ये होता है। अब आपको पता है कि जब del rho by del T zero हो, मतलब है ना, स्टडी केस में ऐसा होता है, तो डाइवर्जेंस एरो जे जो है ये ज़ीरो से इक्वल होता है, ठीक है। और जो करंट होता है, है ना, हम आपको पता है करंट जो है, है ना, मतलब करंट को भी हम लोग क्या कर सकते हैं, करंट डेंसिटी के टर्म्स में लिख सकते हैं, है ना, करंट को भी, है ना। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, सरफेस इंटीग्रल के टर्म्स में लिखते हैं कुछ इस प्रकार से, arrow J dot arrow D S. आपने ये फॉर्मूला देखा होगा, है ना, अगर आप Electricity andmagnetism थोड़ा भी पढ़े होंगे तो आपको ये कहीं ना कहीं मिला होगा। Okay okay and then Ampere circuital law हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, है ना। एम्पियर सर्किटल लॉ के अकॉर्डिंग हमें पता है integral of closed curve arrow B dot arrow D L, ये किससे इक्वल होता है, ये इक्वल होता है आपका म्यू नॉट आई से। सो यहाँ पे क्या करेंगे, आई की जगह पर ये सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो integral over closed curve arrow B dot arrow D L is equal to integral over surface arrow J dot, है ना, एरो डी एस, ठीक है। ये अब इधर क्या है, लाइन इंटीग्रल, इधर क्या है, सरफेस इंटीग्रल। तो यहाँ पर स्टोक्स लॉ लगा करके हम लोग इसको क्या करेंगे, कन्वर्ट कर देंगे, है ना, कुछ इस प्रकार से करते हैं हम लोग। इंटीग्रल ओवर क्लोज्ड कर्व, है ना, यहाँ पर सी देना चाहे तो आप दे सकते हैं क्लोज्ड कर्व के लिए। Arrow B dot arrow D L है तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, आप आ, हम लोग इसको क्योंकि स्टोक्स थ्योरम अप्लाई कर रहे हैं, लाइन से सरफेस कन्वर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, हाँ, arrow del cross arrow B होना चाहिए और डी एल की जगह पर क्या हो जाएगा, डी एस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ सरफेस भी लिख सकते हो आप। तो चलिए इसके जगह पर ये सब्सटीट्यूट करिए, S arrow del cross arrow B dot arrow D S is equal to integral S arrow J dot arrow D S. अब देखो सरफेस इंटीग्रल दोनों तरफ से कैंसिल कर दोगे आप, है ना, तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, आपको यहाँ पर मिल जाएगा, एक मिनट, हम लोग यहाँ पर आई का वैल्यू रखे थे ना, हाँ यहाँ पर म्यू नॉट भी है ना, यहाँ पर म्यू नॉट भी है, चलिए यहाँ पर म्यू नॉट ले लीजिएगा। Arrow del cross arrow B, both side से सरफेस इंटीग्रल क्या कहिए हम लोग कैंसिल कर दिए, ठीक है। Arrow B dot arrow, arrow del cross arrow B is equal to mu naught arrow J यहाँ पर बचेगा, ठीक है। देखिए यही प्रूफ करना है हम लोग को, ठीक है। तो इसके लिए कुछ स्टेट्स, स्टेट्समेंट्स भी होता है ना, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोस में, ठीक है। यहाँ पर आपको एक छोटा सा ओवरव्यू बस हम लोग दिए। सो ये, ये समझ गए क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन है कि explain what do you mean by magnetic intensity. Magnetic intensity क्या है, ओके, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी क्या होता है, मैग्नेटिक परमेबिलिटी से आप क्या समझते हैं, इसको यहाँ पर हमें लिखना है, ठीक है। एंड then हमें प्रॉपर्टीज डिस्कस करना है, किसका, डायमैग्नेटिक सबस्टेंसेस का, पैरामैग्नेटिक सबस्टेंसेस का एंड फेरोमैग्नेटिक सबस्टेंसेस का, है ना। इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, है ना, आप बहुत आसानी से इसको कर सकते हैं, कहीं भी आपको ये मिल जाएगा। ओके, एंड सिक्स क्वेश्चन भी बहुत ईजी है। Write down the Faraday's law of electromagnetic induction, है ना। फराडेज लॉ, फराडे का जो दो लॉ है आपको यहाँ पर उसको लिखना है एंड देन आपको बताना है कि सेल्फ इंडक्शन और सेल्फ इंडक्टेंस क्या होता है एंड देन म्यूचुअल इंडक्शन और म्यूचुअल इंडक्टेंस के बारे में आपको बताना है, है ना। यू विल, है ना, done it quite easily. Okay, and then Faraday's law, है ना, में जो भी था सब सिर्फ मैग्नीट्यूड था, है ना, वहाँ पर डायरेक्शन के बारे में कुछ नहीं बताया गया था, तो उस डायरेक्शन को लेंज ने बताया था। सो यहाँ पर आपको write and discuss the Lenz law regarding electromagnetic induction, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के रिगार्डिंग जो लेंज लॉ है उसको यहाँ पर आपको डिस्कस करना है। You can write it easily. Okay, now next जो क्वेश्चन है हमारा वो है, uh, find the expression for impedance, okay, impedance of an LCR series circuit, discuss amplitude resonance. Okay, यहाँ पे क्या करना है हमें, इंपिडेंस जो होता है एलसीआर सर्किट में, ठीक है, एलसीआर सीरीज सर्किट है, माफ कीजिएगा ये सीरीज सर्किट बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। एलसीआर सीरीज सर्किट में जो एक्सप्रेशन होता है इंपिडेंस का वो हमें यहाँ पर, अ, पता करना है, डिराइव करना है एंड देन हमें वहाँ पर एक टर्म आता है एम्पलीट्यूड रेजोनेंस, उसको डिस्कस करना है। सो मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये जो questionpaper है ये है Electricity and Magnetism का questionpaper, ओके, 2020 का। आशा है यहाँ पर जो भी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस किया है ना वो आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको लगता है कुछ और चीज़ सुधारने की ज़रूरत है तो प्लीज़ सजेस्ट कीजिए ताकि हम लोग उसको और अच्छे से कर सकें।